हुआ है हालो फ्रेंड्स आज हम बात करते हैं एक कंपनी के वारे में जो फार्मस्टिकल से रिल्टिड है इसका नाम है आर्थी ड्रक्स यह कंपनी आज किल काफी जादा बेरिश्ट देखने को मिल रहा है इसके अभी आर्थी ड्रक्स के यह है कि आर्थीर पारे में बात करें तो यह सब्सक्राइब देखत लेग्ष्स कम दिए बात करें इसके ड्रें बनाती है तो तो क्या क्या करते हैं काम फिर्स्ट है आपीसे लीट्टिक्वारी और फार्मा इंटीर्मेड बनाती है इस पेस्लमस्टी8 एं kissing chemical and products development में इसका सब्सक्राइब काम होता है आर्थी ड्रक्स का और जो इसकी अगर हम सुरुवात की बात करें आर्थी ड्रक्स की तो आर्थी ड्रक्स स्टार्ट विथी 1984 में and form of rupees 900 million आर्थी ग्रूप ओफ इंडस्ट्री विद रोबस्ट आरंडी ड्यूविजन एक तारपूर महारास्त्रा इंडस्ट्री ड्रक्स कोर्परेशन इंट्लोज विदि ओफ मैनुफेक्ट्री लोकेशन अगर बात कहलेते हैं इसके वल्ल के अंदर भी तो इसके टोटल मैनुफेक्ट्रिंग फैसलीटी ज इसकी जहां पर इसका प्रॉडक्शन होता है 100 प्लस कंट्री के अंदर इसका वह चीज़ होता है फिर एक मोडूल मेकुलर साइज के बाग फिप्टी से प्लस है एन फिनिस्ट प्रॉडक्ट है 18 प्लस वन उस दा लीडिंग प्रॉडक्ट्ट अब बात करते हम इसके इसके अब यह कंपनियां का लिस्टिंग हुई थी यह 1984 कंपनी थी अभी हमने देखा बड़ लिस्टिंग हुई थी अनसी में कब 19 सेप्टेंबर 2003 में अगर सिंबल देखा जाए तो इसका सिंबल का पी है इसका यह आपका 22.73 का है और सेक्टोरिल का हैगा 31.61 का हैगा अग इसमें टोटल लिस्टिंग ओफ स्टोक देखा जाए कैपिल जो हैं सेर के लिश्टेद इस्टिंग केपिल शेर से हैं वह नाइन टोट ट्वेंटी सिक्स लेक्ट एंड फेस वैल्यू है 10 रूपीस की अगर बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में अभी जो क्रेंट प्राइस चला है 549 का हैगा जो प्रेवियस जो क्लोजिंग प्राइस थी 565 का था आज यह डाउन साइट में है अभी 3% के असपास अब बात करते हैं अज चिट्रिक्स के स्टोक के बारे में अब हम इसके मार्केट के बारे में देखते हैं इसका जो मार्केट जो क्याप्लाइशन है यह है 5079 प्रेशन का हैगा और जो स्टोक का जो पी अभी देखा 24 का है रिटेन ओफ कैप्टल एंप्लोईड है आपका 24.3 की हैगी अर्निंग पर शेर है 22.7 परसंट का सेल्स ग्रो प्रोट वैली जो है रिटन ओफ एकूटी है इसकी 35.8 परसंट की है प्रोफिट फोर 32.5 परसंट का है चेंग इन्ग प्रोमोडर नी इसमें होल्डिंग में भी कम किया है माइनस में 2.3 का अगर एक साल के हाई हो लोग के बारे में बात करें तो 52 विक लोग है इसका 484 का औ और dividend yield है इसकी 0.46% के आसपास है और face value है इसकी 10 rupees की, sales growth है इसकी 7.12 and number of equity shares है 9.26 और देखते हैं इसके analysis के बारे में, company has delivered good profit of 32.48% CAJR over like 5 years and company has a good return on equity, track record last 3 साल में कितनी हैगी, 26.89% कियागी, company might be capitalizing interest rate and then इसके अगर profit and loss के बारे में अगर बात की जाए, जो इसका sales के ओपर देखते हैं, जो पहले जो 277 में इसकी sales थी, वो 289 क्रोड के आसपास की थी, जो बढ़के अभी जो इसकी sales हुई है, 2021 में 215 क्रोड के आसपास की, अभी तक इसकी sales हो चुकी है, यानि कि मार्च 2008 में 302 क्रोड की थी, मार्च 2009 में 382 क्रोड यानि कि दालसा इसकी sales में काफी ज्यादा ब्रोटी देखने को मिली है अभी, फार्मस्टिकल सेक्टर में, और हम इसके नेट प्रोफिट की बारे में बात करें, जहाँ इसका 14 क्रोड का जो प्रोफिट था, वो अब बढ़के हो चुका है, तगरीबन 211 क्रोड के आसपास का है, यह भी तक चल रहा है, और 1221 में था इसका भी, 211 क्रोड के आसपास काएगा, और अब दिखा जाए तो इस स्टोक में कोई इतनी वो चीज़ नहीं है, बट यह भी काफी ज़्यादा ओवर वैल्यूड पर भी काम कर रहा था, और हम इसके डेसोस के बारे में देखते हैं, जो इसके जो डेटर स्टेज हैं, वो 99 डेज के पहले और इसने डेटर देज काफी कम किया है, 94 में मार्च में भी भी, और इन्वेंटरी देज है, इसकी डिटरन ओफ कैपिटल इंप्लोईज है, 11% के आसपास की है, और इसकी थी अभी आपकी 34% के आसपास की है, अब बात किलते हैं इसके इन्वेस्टर से लिटेट, अब स्चार्ट परसंट के आसपास की इसमें परमोटर के पास इसकी होल्डिंग है, और FI इसके पास जो होल्डिंग है, यह है 2.21% के आसपास है, काफी कम होल्डिंग देखने को मिलती है, FI इसके पास इसकी एन्डिया इसके पास इसकी जो होल्डिंग है, यह है 2.12 के आ अभी 2020 के आजपास जब यह कुरोना आजपास में आया था तो इसकी वैली सोरबी के आजपास काही रेट था उस समय एंड इसने जो मार्गेट ने जो मूव दिया वह काफी ज़्यादा अपसाइट में गया है एंड इसने हाई बनाया आपका 1000 के आजपास कभी 2021 में देन अब जो उसके बाद जो इसमें फोल आया है यह अप्रोक्मेटली काफी ज़्यादा बेरिश साइट में मूव दिया इसने और अभी 548 के आजपास यहाँ पर अभी टेर्ट कर रहा है वाला इस चीज़ के अंदर और अगर देखा जाए तो इसमें काफी ज़्यादा अप एंड डाउंसाइट में अगर देखने को मिला है और काफी ज़्याद अगर आप से कहेंगे 90 एंगल से ही इसने पूरा-पूरा टेरिंग देखने को मिली अपने को वन्मिक के चार्ट के ओपर आर्टी ड्रक्स के अंदर यानि काफी ज़्यादा इसकी स्टोक रहा यह वाला भी आर्टी ड्रक्स जबकि इसके फंडामेंटल के बारे में देखें तो ज्यादा कुछ देखने को नहीं मिला इस चीज़ में बट प्रमोटर ने इसकी होल्डिंग कुछ कम की है तो थोड़ प्रमोटर इसकी अधर आर्टी ड्रक्स का अपने वेक वैल्यू से टेड कर सकता है और जैसे कि अपर साइट में देखा अपर साइट में इसका वंधाव जोन के आसपास का हैगा और में जिसकी काफी जादा नीचे बेरिश च्राइट में भी ट्रेट चल रहा है यह वाला हुआ है